नमस्कार, Newstrack के Y Factor में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्रा। भारत के Ganga Yamuna Tehzeeb को बिगाड़ने का लंबे समय से काम करते आ रहे इस्लामी उपदेशक Zakir Naik इन दिनों FIFA World Cup के दौरान कतर में धार्मिक व्याख्यान करते हुए दिख रहे हैं। जिस तरह Zakir Naik का कतर के हवाई अड्डे पर स्वागत किया गया, जिस तरह FIFA World Cup के दौरान उन्हें भाषण करने की अनुमति मिली है, उनके भाषण की, उनके धार्मिक व्याख्यान की सुनने और बोलने की व्यवस्था की जा रही है, उससे FIFA World Cup में खेल की जो स्पिरिट थी वो खत्म हुई और धार्मिक उन्माद फैलाने की जगह बनते हुए, इवेंट बनते हुए FIFA World Cup दिख रहा है। Zakir Naik भारत से फरार हैं क्योंकि उनके ऊपर फेरा और तमाम अलग-अलग कानूनों के तहत भारत में वैमनस्य फैलाने का आरोप है, शिकायतें हैं, इस तरह की प्राथमिकी दर्ज है। Zakir Naik रहते तो मलेशिया में हैं, लेकिन इन दिनों FIFA World Cup में जिस तरह कतर के वो मेहमान हैं, उससे कतर की नीयत पर भी सवाल खड़ा होता है। कतर राज्य के स्वामित्व वाले खेल चैनल अलकास के प्रस्तुतकर्ता फैसल अल-हाजरी ने शनिवार को ट्विटर पर लिखा, उपदेशक शेख Zakir Naik विश्व कप के दौरान कतर में मौजूद हैं। पूरे टूर्नामेंट के दौरान कई धार्मिक व्याख्यान देंगे। पत्रकारों सहित कई सोशल मीडिया यूजर्स ने कहा कि कतर राज्य के विश्व कप के दौरान धार्मिक व्याख्यान देने के लिए Zakir Naik को आमंत्रित किया है। कुछ वीडियो भी सोशल मीडिया पर चले हैं जिसमें चार दिन पहले कतर हवाई अड्डे पर बहुत सम्मान और आवभगत के साथ Zakir Naik को उतरते हुए दिखाया गया है। भारत ने 2016 में नाइक के इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर प्रतिबंध लगा दिया था। उस पर अपने अनुयायियों को विभिन्न धार्मिक समुदायों और समूहों के बीच दुश्मनी, घृणा या दुर्भावना की भावनाओं को बढ़ावा देने या बढ़ावा देने का प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित करने का आरोप लगा है। नाइक 2016 में भले ही भारत से भाग करके मलेशिया चला गया हो, उसने अपना अस्थायी निवास मलेशिया में बनाया हो, लेकिन 2020 में भारत में उसे राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत प्रतिबंधित किया गया है। Zakir Naik ने अपने एक भाषण में प्रतिबंधित संगठन मुस्लिम ब्रदरहुड के इस्लामी उपदेशक सलमान औदाह का हवाला देते हुए आत्मघाती हमलों का समर्थन किया। उसने औदाह को एक बड़ा इस्लामिक विद्वान करार दिया। औदाह ने कहा था कि चरम मामलों में इस्लाम में इस तरह के हमलों की अनुमति दी गई थी। हकीकत यह है कि नाइक ने पाकिस्तानी मंदिर पर बमबारी करने वालों के पक्ष में जाकर यहां तक कहा था कि मंदिर के निर्माण पर पाकिस्तान में रोक लगनी चाहिए। नाइक लोगों को धर्मांतरण कराने के लिए प्रेरित करते हैं। नाइक हिंदू मुस्लिम सौहार्द के लिए एक बहुत बड़े संकट हैं।
लेकिन इन सब को समझते हुए भी जिस तरह कतर ने FIFA World Cup में नाइक को धार्मिक व्याख्यान देने की अनुमति दी है, उससे लोगों में यह बात तो साफ हो गई कि कतर में FIFA World Cup कराया जाना ठीक नहीं है और इसका उपयोग कतर इस्लामिक विचारधारा को प्रचार करने के लिए कर रहा है, खेल की भावना को प्रचार प्रसार करने के लिए नहीं कर रहा है। कतर और Zakir Naik की नीयत से बचने की ज़रूरत है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।